हे गाइस, welcome और welcome back to my channel Deepika style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूँ वो है ये नारियल की चटनी, जो कि एक साउथ इंडियन डिश है। इस चटनी को डोसा, इडली, उत्तपम, वड़ा के साथ खाया जाता है। अगर ये चटनी ना हो तो वो खाना अधूरा सा होता है। तो ये चटनी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है और बहुत इंस्टेंट और क्विकली इसको बनाया जा सकता है और बहुत इजी रेसिपी है। तो ये मैं रेसिपी आप लोगों के लिए लेके आई हूँ, शेयर कर रही हूँ आप लोग के साथ। I hope आपको ये वीडियो पसंद आए तो वो प्लीज़ लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।
तो नारियल की चटनी बनाने के लिए तो सबसे पहले हमें नारियल लेना है। तो यहाँ पे मैंने नारियल लिया है जिसको छोटे-छोटे पीस में कट कर लिया है। नेक्स्ट यहाँ मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है थोड़ा सा। नेक्स्ट यहाँ पे दो ग्रीन चिली हैं जिनको बीच से कट कर लिया है। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने स्वाद के अनुसार नमक लिया है, आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे ये रोस्टेड चना दाल है, इसको मैंने रोस्ट कर लिया था। नेक्स्ट यहाँ पे ये एक चम्मच दही है। तो ये चीज़ें हम यूज़ करेंगे। और तड़के के लिए मैंने यहाँ पे ली हैं सूखी लाल मिर्च है, मस्टर्ड सीड्स हैं और कड़ी पत्ते हैं। तो ये मैं तड़के के लिए यूज़ करूँगी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं नारियल की चटनी बनाना। तो यहाँ पे मैंने एक मिक्सर जार लिया है। तो सबसे पहले मैं ये नारियल के टुकड़ों को इसमें डाल दूँगी और बाकी सारी सामग्री भी मैं इसमें डाल दूँगी, जैसे ये हरी मिर्च है, अदरक का टुकड़ा है और रोस्टेड चना दाल है और दही है। ये सारी चीज़ें मैं इसमें डाल दूँगी और साथ ही साथ मैं इसमें अब नमक भी ऐड कर दूँगी। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। और अब हम इन सब चीज़ों को मिक्सर जार से ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने अच्छे से इसको ग्राइंड कर लिया है, कितना अच्छा थिक पेस्ट बन के तैयार है। ऐसे ही थिक रखना है, अगर आपको थोड़ा सा पानी मिलाना है तो आप वो भी मिला सकते हैं। तो इसको मैं एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ पहले, उसके बाद हम तड़के की तैयारी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल में इस सारी चटनी को निकाल लिया है। अब चटनी अभी रेडी नहीं है, पहले हम इसमें तड़का लगाएंगे। तड़का लगाएंगे उसके बाद ही ये चटनी पूरी कंप्लीट होती है और बहुत टेस्टी लगती है। तो तड़के के लिए मैंने यहाँ पे एक फ्राइंग पैन ले लिया है जिसमें दो चम्मच ऑयल डाला है मैंने, रिफाइंड ऑयल है। अब मैं इसमें सूखी जो लाल मिर्च ली थी वो डालूँगी, मस्टर्ड सीड्स डालूँगी और साथ ही साथ मैं इसमें करी पत्ते डाल दूँगी। इन सभी को थोड़ा सा हम भून लेंगे।
तो यहाँ पे ये अच्छे से भुन चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। ज़्यादा नहीं भूनना है वरना ये करी पत्ते हैं वो जल जाएंगे। तो ये अभी हो चुका है। अब हम जो हमारी चटनी थी उसके ऊपर हम इसको डाल देंगे। तो ये है चटनी, इसके ऊपर हम जस्ट ऐसे ही फैला देंगे और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। नारियल की चटनी बिना तड़के की तो अच्छी नहीं लगती है, जब तक उसमें तड़का ना लगाया जाए उसका स्वाद अधूरा होता है। तो इसको अच्छे से पहले मिला देते हैं। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुकी है। नारियल की चटनी बनके एकदम तैयार है। तो ये देखिए नारियल की चटनी बनके रेडी हो चुकी है। I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही। अगर हेल्पफुल रही तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो। तो मेरे चैनल को शेयर करना मत भूलिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में लाइक करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।